So hello students, O2IAS Academy के चैनल पे आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। ये सारथी सीरीज़ चल रही है himachal naib tehsildar exam की प्रिपरेशन के लिए, जिसमें हम लोग जीएस का syllabus free of cost cover कर रहे हैं। मैं यहाँ पे Indian Economy के लेक्चर ले रहा हूँ और Indian Economy में हमने पिछले लेक्चर्स में यूनिट वन हमारा कवर किया है, <clears throat> जिसमें अलॉन्ग विद the syllabus का रोड मैप मैंने सेक्टर्स ऑफ Economy के बारे में आपको पढ़ाया, कैपिटलिज्म क्या होता है, सोशलिज्म क्या होता है, अग्रेरियन इकॉनमीज़ क्या होती हैं, मैन्युफैक्चरिंग इकॉनमीज़ क्या होती हैं, एडम स्मिथ क्या कहते थे, जेएम केन्स के क्या इकोनॉमिक आइडियाज़ थे, फिस्कल स्टिमुलस क्या होता है, इस तरीके की बेसिक बातें हमने कर ली। फिर इसका एक टॉपिक था कॉन्सेप्ट ऑफ नेशनल इनकम, जिसमें हमने जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, डेप्रिसिएशन क्या होता है, कैलकुलेट कौन करता है, सीएसओ का क्या रोल है, स्टैटिस्टिकल कमीशन का क्या रोल है, इन सारी चीज़ों के बारे में पढ़ लिया। अब <clears throat> अगले लेक्चर में हमें फर्दर टॉपिक्स के बारे में स्टडी करना है। तो आगे जाने से पहले मैं एक बात बता दूं कि हमारा जो मेन मोटिव है वो ये है कि Economy के अगर, अ, दस या बारह क्वेश्चन आ रहे हैं तो मैक्सिमम आप लोग ठीक कर पाएँ। और सिलेबस को भी मैंने इस हिसाब से प्रायोरिटाइज़ करा है टॉपिक्स को कि सो that maximum topics हम लोग इनिशियल लेक्चर्स में कवर करें जिनसे क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा है। तो इनसे क्वेश्चन आने की संभावना ज़्यादा थी जैसा हमने हालात में देखा। और फर्दर मैंने तीन चार टॉपिक्स और इसी सीरीज़ में आपको पढ़ाने हैं, जिन, जिनका पहला टॉपिक रहेगा Inflation, पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट एंड अगला है पॉपुलेशन। देखिए, जब से देश आज़ाद हुआ है हमारे देश की अर्थव्यवस्था के साथ ये तीन समस्याएं जुड़ी हुई हैं। पहली क्या है जी, महंगाई बहुत है, दूसरा गरीबी और बेरोजगारी बहुत है, तीसरा है पॉपुलेशन जो है वो एक्सप्लोड कर रही है। हालांकि ये बात हर हाल तक सत्य नहीं है अभी पॉपुलेशन वाली, but still it is a considered कि भारत की पॉपुलेशन एक्सप्लोड कर रही है बाय the common masses. अब हमें इनके बारे में वो बेसिक जानकारियाँ इकट्ठी करनी है जो पेपर में पूछी जा सकती हैं, तो वो पर्पज़ रहेगा। आज हम लोग कोशिश करेंगे कि Inflation का टॉपिक कंप्लीटली कवर कर दिया जाए। और जो लोग नए हैं उनको बता दूं कि हमारी जो मोबाइल एप्लीकेशन है वहाँ पे फ्री कोर्स का जितना भी पीडीएफ कंटेंट है और जो टेस्ट सीरीज़ है वो वहाँ पे आपको अवेलेबल मिलेंगी, तो आप वो पीडीएफ्स वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं अपने रिवीजन के लिए। अगर कोई प्रिपरेशन में, अ, फर्दर प्रैक्टिस करना चाहता है तो O2IAS Academy की मोबाइल एप्लीकेशन पे बहुत सारी टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल है, जिनका कॉम्बो पैक मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, this is naib tehsildar power pack. आप ये भी ले सकते हो, इसमें सब कुछ ही कवर हो जाएगा जो आज तक naib tehsildar की टेस्ट सीरीज़ में उन्होंने प्रोवाइड करा। सो, हम हमारा टॉपिक शुरू करते हैं which is महंगाई, Inflation. तो आप भली भांति जानते हो महंगाई के दौर में तो हम जी रहे हैं कि महंगाई होती क्या है। सबसे पहले इसका डेफिनेशन की rate of change in the price level, कि किसी भी particular commodity, set of commodities and services, goods and services का प्राइस लेवल में जो चेंज है that is called महंगाई। इसके कारण कुछ भी हो सकते हैं। जनरली दो कारणवश इसका प्राइस बढ़ता है, एक जिसको हम लोग डिमांड कहते हैं और दूसरा या तो सप्लाई कम हो जाती है किसी पर्टिकुलर, अ, गुड्स और सर्विस की, या उसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। दोनों केसेस में उसका प्राइस जो है वो राइज हो जाता है।
अब इस चैप्टर में हमारे लिए रेलेवेंट चीज़ें क्या है? पहली बात है, हमें ये टाइप्स देखने हैं कि इन्फ्लेशन के ना कुछ टाइप्स होते हैं। दो तरीके से इसको कैटेगराइज करा जाता है। पहला तरीका है कि इसके रेट से कि कितना रेट ऑफ इन्फ्लेशन है उस हिसाब से creeping inflation, galloping inflation, hyper inflation, ऐसी कुछ कैटेगरीज आती है। दूसरा, इसके कारण क्या है इन्फ्लेशन के, उस बिहाफ पे भी इसको कैटेगराइज कर दिया जाता है। और हमारे क्वेश्चंस में लगभग ऐसे पेपर्स में ऐसे क्वेश्चंस अक्सर बन जाते हैं। दो हो गया टाइप्स पढ़ने, इसके बाद टाइप्स तो हो गया, इसको मापते कैसे, इसकी मेजरमेंट कैसे करते हैं, ये दो चीज़ें अगर आपने कर ली तो इन्फ्लेशन का लगभग 80-90% क्वेश्चन आप कवर कर दोगे। इसके बाद जो तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर यहाँ से निकल के आता है कि हाँ इन्फ्लेशन हो रहा है तो उसके लिए सरकार या हमारी monetary authority which is RBI वो क्या-क्या काम कर रहे हैं। तो तीन पहलुओं में हमें इसको समझना है। पहले दो पहलू हम आज करेंगे और तीसरा पहलू हम जब मॉनेटरी पॉलिसी पढ़ेंगे तो उसके साथ हमको कवर करना होगा, because topic जो है वो कोरिलेट करते हैं। So first of all let's begin with the first issue, different types of inflation जो आपको पता होने चाहिए। For example demand pull inflation है, core inflation, hyper inflation, imported inflation, wage inflation, cost push inflation. इसमें वो दोनों कैटेगरीज के इन्फ्लेशन मिक्स आ गए, और भी दो चार चीज़ें हैं वो मैं करवाऊंगा आगे, लेकिन इनकी एक सीधी सी डेफिनेशन इस स्लाइड में गिवन है। जब आप रिवीजन करोगे तो आपको ईजिली याद हो जाएगा कि किसकी बात मैं कर रहा था। अब हम पहला टाइप ऑफ इन्फ्लेशन पढ़ते हैं, डिमांड पुल इन्फ्लेशन। उससे पहले जरा सा बेसिक आइडिया दोबारा समझिए इन्फ्लेशन का। तो इस एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपको इन्फ्लेशन समझाने की कोशिश करूंगा, डिमांड और सप्लाई समझाने की कोशिश करूंगा। हमने कोई भी उदाहरण ले लिया, फॉर एग्जांपल प्रोडक्ट ए है, कोई भी प्रोडक्ट है, इसकी बाद में मैं फर्दर इसको एलैबोरेट भी कर दूंगा। कोई भी प्रोडक्ट ए है, एक प्रोडक्ट बनाने के लिए क्या होता है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। कौन से जी? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये मैं पिछले दो तीन दिन से बात कर रहा हूँ। फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन क्या होता है? लैंड, लेबर, कैपिटल, इन्वेस्टमेंट, जो एंटरप्रेन्योरशिप है वो सब कुछ है ना। उसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में वाइपर भी कह देते हैं कि लेबर को वेजेस पे करनी है, कैपिटल पे इंटरेस्ट रेट पे करना है, एंटरप्रेन्योरशिप के लिए हमें प्रॉफिट चाहिए और लैंड के लिए हमें रेंट पे करना है। तो आगे बढ़ने से पहले मुझे इन्फ्लेशन आपको एक एग्जाम्पल के रूप में समझा देना है, सो that कि आपकी बेसिक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हो जाए, सो आने वाली जो चीज़ें आप ईजिली समझ पाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एग्जाम्पल लिया है किसी भी एक वर्चुअल प्रोडक्ट ए का, है ना। इस प्रोडक्ट को हम लोग आगे एलेबोरेट भी कर लेंगे डिफरेंट प्रोडक्ट्स के थ्रू कि फॉर एग्जांपल इन्फ्लेशन क्या है। इन्फ्लेशन है जी किसी एक प्रोडक्ट के प्राइस लेवल्स चेंज हो चुके हैं। वो प्राइस लेवल चेंज होने के पीछे क्या क्या फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल है, हम लोग उनकी बात करते हैं। तो यहाँ पे दो प्राइमरी फैक्टर्स हैं, पहला है जी सप्लाई और दूसरा है डिमांड। उस प्रोडक्ट की सप्लाई कितनी है, उस प्रोडक्ट की डिमांड कितनी है। सप्लाई के लिए क्या चीज़ें रिस्पॉन्सिबल हैं? Factors of production. Factors of production ये मैंने पिछले लेक्चर में बात करी थी, जिसको हम वाइपर कह रहे थे शॉर्ट फॉर्म में, कि कोई भी फैक्ट्री लगानी है तो वो लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योरशिप, चार चीज़ों की आवश्यकता, और उनके लिए कौन से फैक्टर्स हैं। अगर लेबर है तो उसको वेजेस पे करनी है, अगर कैपिटल इन्वेस्टमेंट दिया है तो उस पर ब्याज देना है, एंटरप्रेन्योरशिप है तो मुझे वहाँ पे प्रॉफिट कमाना है, और लैंड के लिए रेंट पे करना है, तो वो वाइपर बना। तो ये चार चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होंगी। कोई रॉ मटेरियल वगैरह खरीद रहा है तो वो रिस्पॉन्सिबल होगा। ये सारी चीज़ें मिल के सप्लाई आती है। कोई भी चीज़ है, कोई भी प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट ए प्रोड्यूस होगा। अब दूसरा, ये मार्केट में बिकेगा किस बिहाफ पे, कि लोग खरीदना चाहते हैं या नहीं, लोगों में डिमांड है या नहीं। अगर ये सप्लाई और डिमांड बैलेंस में चल रही है कि जितनी सी चीज़ें बन रही हैं उतनी सी लोगों की डिमांड है, तो प्राइस जो है वो मोर और लेस सेम रहेगा। अगर इसमें कोई गड़बड़ी आती है, फॉर एग्जाम्पल की सडनली किसी चीज़ की डिमांड राइज कर जाती है, उसकी पैरेलली सप्लाई है नहीं, तो प्राइस अप हो जाएगा। वाइसा वर्सा अगर किसी भी प्रोडक्ट की डिमांड यथावत बनी हुई है बट उसकी सप्लाई में कोई ना कोई शॉक आ जाता है, कोई बहुत बड़ा शॉक आ जाता है, तो भी उसका प्राइस जो है वो बढ़ जाएगा। उदाहरण लेते हैं, मेडिसिन की बात है, उदाहरण ले लेते हैं हम लोग आयोडीन की गोलियां। आयोडीन की गोलियां आम दिनों में रिक्वायर्ड नहीं होती, बहुत कम रिक्वायरमेंट होता है। क्यों कम होता है? बिकॉज बहुत कम लोग हैं जिनको आयोडीन की कमी होती है और वो उन गोलियों को खाते हैं, या कुछ थायराइड के पेशेंट्स हैं उन गोलियों को खाते हैं। अब फॉर एग्जांपल यूक्रेन रशिया का जो अभी टसल चल रहा है, वहाँ पे अफवाह उड़ रही है कि रशिया जो है न्यूक्लियर अटैक कर सकता है। तो यूक्रेन के जो सिटीज़ हैं, जो केमिस्ट्स हैं, they are running out of iodine iodine tablets और उनकी डिमांड बहुत हैविली राइज कर गई है। क्यों? क्योंकि न्यूक्लियर जो फॉल आउट है उससे बचने के लिए आयोडीन की गोलियां लोग खाते हैं और घरों में स्टोर करनी शुरू कर दी हैं। डिमांड, फालतू की डिमांड कंज्यूमर साइज पे क्रिएट होगी, सप्लाई साइड इसको कोप अप नहीं कर रहा, तो क्या हो रहा है, वो चीज़ें महंगी बिक रही हैं होलसेल और कंज्यूमर लेवल्स पे पैसा कमाने के लिए, क्योंकि डिमांड तो है। ठीक, अब एक चीज़ और समझिए, फॉर एग्जांपल पैरास्टामोल की टैबलेट्स थी, कोविड नाइन्टीन आया तो पैरास्टामोल की टैबलेट्स की बहुत ज़्यादा आवश्यकता हुई, हमें एंटीवायरल ड्रग्स की बहुत ज़्यादा आवश्यकता हुई, तो वहाँ पे भी सिमिलर कॉन्सेप्ट लगता है। इसका कुछ उल्टा भी हो सकता है कि कोई चीज़ सप्लाई में आ रही है लेकिन उसकी डिमांड जो है वो बहुत कम हो चुकी है, सप्लाई बहुत ज़्यादा आ चुकी है, उस सेंस में उसका जो प्राइस है वो डाउन चला जाता है, वो चीज़ सस्ती डिस्काउंटेड रेट्स पे मिलनी शुरू हो जाती है। This is the basic concept of inflation. इसको हम लोग समझेंगे। डिमांड साइड अगर डिमांड ज़्यादा हो रही है तो उसको डिमांड पुल कहते हैं, अगर कोई सप्लाई शॉक आ गया तो उसको हम लोग कॉस्ट पुश कहते हैं। दोनों को देखना है कैसे आते हैं। ठीक, तो चलिए आगे चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल पहले वाला इन्फ्लेशन मुझे पढ़ाना है आपको, डिमांड पुल इन्फ्लेशन। अब डिमांड पुल इन्फ्लेशन में होता क्या है कि एग्रीगेट डिमांड जो है वो ज़्यादा है, एग्रीगेट सप्लाई कम है, तो क्या होगा, प्राइस अप हो जाएगा। मेनली किस वजह से ऐसा होता है, तो वजह क्या है जी, कंज्यूमर डिमांड पुल है, डिमांड बढ़ गई है। डिमांड बढ़ने के कुछ अर्जेंसी कारण भी हो सकते हैं कि सच में डिमांड है। डिमांड बढ़ने का कोई ऐसा कारण भी हो सकता है कि ये जो कंज्यूमर है इसके पास बहुत सारा पैसा आ गया, बहुत सारा पैसा in the form of loan आ रहा है। अगर हमारे पास लोन सस्ते, आपको हर एक बंदे को क्रेडिट कार्ड मिल जाए और बोलो कि क्रेडिट कार्ड पे ब्याज दरें बहुत कम है या आपको उस पर कोई फीस नहीं पे करनी पड़ेगी, तो you will tend to buy more.
है ना। मनी क्रिएट्स डिमांड। आपकी जेब में जो पैसा है आपको टिकने नहीं देगा, आप मार्केट जाओगे कुछ ना कुछ खरीदोगे और उसके पैरेलल अगर चीज़ों की सप्लाई नहीं है तो प्राइस अप जाएगा। अब ये जो डिमांड है ये पैसे से क्रिएट हो रही है, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर से क्रिएट हो रही है। बहुत बार ये पॉजिटिवली क्रिएट करा जाता है जब मार्केट में स्टेगनेशन के हालात आते हैं तो सरकार करती है ना, कभी फार्मर्स को छः हज़ार रुपये दे दिया, एम जी नरेगा की दिहाड़ी दिनों बढ़ा दिए, सौ से डेढ़ सौ दिन कर दिए, सो that कि कंज्यूमर की जेब में पैसा आए, डिमांड बढ़े। लेकिन जब सब कुछ ठीक चल रहा है या इकोनॉमिक हालात दूसरी तरफ अपोजिट वाइज जा रहे हैं, इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है और उस सेंस में कंज्यूमर की जेब में ज़्यादा पैसा आता है, किसी भी ऐसी स्कीम से आता है जिसका सप्लाई साइड पे कोई इंपैक्ट नहीं है बट डिमांड बढ़ रही है, तो प्राइसेस जो है बढ़ जाते हैं, इन्फ्लेशन जो है वो शूट अप कर जाता है। ठीक, तो कोई भी कारण है, ये पैसा जेब में आ रहा है, ये कारण हो सकता है उसको कोई अर्जेंसी इस तरीके की डिमांड क्रिएट हो गई है, या जो प्रोडक्ट है वो ही इसेंशियल बन चुका है प्रेजेंट सर्कमस्टांसेस में, तो क्या होगा जी, डिमांड पुल इन्फ्लेशन हो जाएगा, राइट। और यही एक रीज़न है, नॉर्मली स्टूडेंट्स मुझसे पूछते हैं कि भाई हमारे पास रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास अपनी ही प्रिंटिंग प्रेसेस है, तो हम फालतू में नोट प्रिंट करके क्यों नहीं देते। अगर हम फालतू में नोट प्रिंट करके लोगों में बांट देंगे तो देखो हम पैसा नहीं खाते हैं ना ही पैसे से हम लोग कुछ कुछ आप पैसे से गाड़ी नहीं बनती है या आपकी रिक्वायरमेंट्स पूरी नहीं होती हैं, वो आपको परचेज़ करके देता है, उसकी एक वैल्यू है, वो वैल्यू तब डिक्लाइन कर जाएगी जब उसके कॉरस्पॉन्डिंग जो चीज़ें मिल रही हैं वो प्रॉपरली उसकी सप्लाई नहीं है। That is why overall economic development पे फोकस करा जाता है रादर देन कि हम लोग मनी सप्लाई बढ़ाते रहें, राइट। <clears throat> तो इसलिए फालतू में पैसा प्रिंट करके आप लोगों में नहीं बांटा जाता, क्योंकि उस पैसे की कोई वैल्यू नहीं रहेगी। जो चीज़ कल आपको एक रुपये में मिल रही थी आज आपको दस रुपये में मिलेगी, तो आपको चाहे एक रुपये दे रहे हैं चाहे दस रुपये दे रहे हैं उसकी वैल्यू सेम है, अगर वो फालतू में प्रिंटिंग हुआ है, मॉनेटरी पॉलिसी के अकॉर्डिंगली प्रिंट नहीं हुआ है। ठीक, नहीं भी समझ आया तो इग्नोर कर देना, आगे हम लोग पढ़ेंगे इसको। दूसरा टाइप है cost push inflation. Cost push inflation क्या होता है कि सप्लाई साइड का कोई शॉक आ गया। हमने मैंने आपको बताया कि there is a wiper involve in a production of everything. Wiper क्या है? फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, और <clears throat> कुछ कुछ रॉ मटेरियल वगैरह ये लेके कर रहे हैं। अब उनके जो वर्कर थे वो धरने पे बैठ गए, हम काम नहीं करेंगे जब तक हमारी वेजेस दो गुना नहीं करी जाएंगी। उनके बैंक ने इन ब्याज दरें बढ़ा दी हैं, या उनका जो भी लैंड लीजिंग आस्पेक्ट्स हैं वो चेंज हो चुके हैं, उनको बहुत ज़्यादा रेंट पे करना पड़ रहा है, या जो भी उनके इन्वेस्टमेंट्स हैं उन पे ब्याज देना पड़ रहा है, या जो भी वो रॉ मटेरियल परचेज कर रहे थे उस रॉ मटेरियल का कॉस्ट ही बढ़ गया। फॉर एग्जाम्पल हमारी चिप्स, सेमीकंडक्टर चिप्स, जैसे अभी देश में कंप्यूटर प्रोडक्ट्स या ऐसी चीज़ें महंगी होनी शुरू हुई है ना, क्यों? क्योंकि सेमीकंडक्टर जो चिप्स उनमें यूज़ होती हैं वो बहुत महंगी हो चुकी हैं, या हमारी जो दवाइयाँ उनके एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट बहुत महंगे हो चुके हैं, तो दवाइयाँ भी करस्पॉन्डिंगली महंगी हो रही हैं। वो क्या है? वो सप्लाई साइड शॉक है। वो चाह के भी उसका मैन्युफैक्चरर उस चीज़ को मार्केट में सस्ती नहीं बेच सकता, तो वो क्या करता है, वो अपना जो हाई प्राइस है वो कंज्यूमर पे पास कर देता है। यही करते हैं सारे मैन्युफैक्चरर्स, तो उसको कोई एज एन सच कंपटीशन का इशू नहीं आता।
तो चीज़ें मार्केट में महंगी हो जाती हैं। इस तरीके के इन्फ्लेशन को हम लोग कहते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन। ठीक है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है, cost of production, cost of production बढ़ जाता है किसी भी चीज़ का। कोई ट्रांसपोर्ट सर्विस है, जैसे बस सर्विस है, अभी डीजल पेट्रोल बहुत महंगा हो रहा है, तो धीरे धीरे जिन जिन चीज़ों में ट्रांसपोर्ट की आवश्यकता है, लॉजिस्टिक्स की आवश्यकता है, उनके प्राइस ऑटोमेटिकली बढ़ जाते हैं, बिकॉज उनका सप्लाई साइड का खर्चा इंक्रीज हो गया। चाहे आपके घर में दूध की डिलीवरी हो रही है वो भी तीन तीन रुपये महंगा कर देंगे, चाहे आप किसी बस में ट्रैवल कर रहे हो वो भी कॉस्टली हो जाएगा। Each and everything related to that fuel prices, हर एक चीज़ महंगी हो जाएगी। तो वो किस किस टाइप है, वो कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन है। वो डिमांड से कोई लेना देना नहीं है उसका, उसका कॉस्ट से लेना देना है। तो इस वजह से भी प्राइस बढ़ते हैं। कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन के सब टाइप्स भी आ जाते हैं, जैसा मैंने आपको बताया। क्या टाइप आ जाते हैं जी, वेजेस पुश हो जाती हैं। वेज पुश की धरने बैठ गए कि हम तो काम ही नहीं करेंगे, ताला लगेगा यहाँ, यू ट्रेड यूनियंस बंद करके बैठ गई हैं कि नहीं हमारी तनख्वाह बढ़ेगी तो हम लोग काम करेंगे। That is called trade wage push inflation. तो वेजेस बढ़ गई, अगर उनको ज़्यादा पैसा पे करना पड़ रहा है तो कंपनी को क्या होगा, ऑटोमेटिकली उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाएगा। दूसरा आता है इंपोर्टेड इन्फ्लेशन। ये भी कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का ही एक टाइप है। इंपोर्टेड इन्फ्लेशन में क्या होता है कि जो ऐसी कमोडिटीज़ जो हम लोग फॉरेन मार्केट से इंपोर्ट करते हैं, फॉर एग्जांपल क्रूड ऑयल है, गोल्ड है, ज्वेलरी है, इस तरीके की जो चीज़ें हैं उनका प्राइस अगर बढ़ता है तो डेफिनेटली इंडिया में इसके साथ जुड़ी हुई सारी चीज़ों का प्राइस बढ़ना शुरू हो जाता है। इंपोर्टेड इन्फ्लेशन है, ये भी कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का ही एक टाइप है। तो ये दो टाइप्स थे। अब ट्रूली कई बार ऐसा नहीं होता, समटाइम्स देयर आर कमोडिटीज़ जिनकी सप्लाई भी ठीक है, जिनकी डिमांड भी ठीक है, लेकिन उनका प्राइस शूट अप कर जाता है। तो ये किस वजह से होता है? ये एक बिचौलिया जिसको हम लोग होर्डर कहते हैं, जमाखोर कहते हैं, होर्डिंग एक एक इलीगल प्रैक्टिस है। किसी भी ऐसी कमोडिटी जिसका ऑलरेडी मार्केट में डिमांड सप्लाई स्टेबल है, वो बहुत सारे ट्रेडर जो हैं वो कालाबाजारी करते हैं, कालाबाजारी की इलीगली होल्ड कर ली है। फॉर एग्जांपल अनियन है, अनियन देश में नासिक वगैरह के एरियाज़ में काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाता है। Maharashtra is the largest onion producer state. तो लगभग हर साल अनियन की प्रोडक्शन ठीक होती है, एक दो साल को छोड़ के जब रेनफॉल या जो क्लाइमेट चेंज के एस्पेक्ट्स हैं वो दिखते हैं। डिमांड भी अनियन का कोई ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा कुछ हम लोगों ने नई नई रेसिपी सीख ली है एक साल में कि आप अनियन ही खाना शुरू कर दो। डिमांड स्टेगनेंट है कुछ सालों को छोड़ के, और सप्लाई भी स्टेगनेंट है कुछ सालों को छोड़ के, उतनी ही सप्लाई और डिमांड बनी हुई है। लेकिन यू विल फाइंड कि लगभग एवरी सेकेंड ईयर अनियन के प्राइसेस जो वो शूट अप करते हैं। अब वहाँ पे सप्लाई साइड और डिमांड साइड के अलावा एक फैक्टर है जो कि आर्टिफिशियली क्रिएट किया जाता है। वो क्या है कि वो दोनों तरफ के शॉक प्रोवाइड करता है। होर्डर्स क्या करेंगे, जब सप्लाई काफ़ी ज़्यादा आ रही है मार्केट्स में तो सस्ते रेट पे सारे का सारा अनियन वो सप्लाई से परचेज कर लेंगे। अब इस टाइम क्या हो रहा है कि डिमांड क्रिएट हो रही है बहुत सारी, आ, सस्ते रेट पे जब इन्होंने अनियन खरीदा, मार्केट में अनियन बचा ही नहीं, डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई है ही नहीं।
डिमांड किसने क्रिएट करी है? डिमांड उस होर्डर व्यापारियों के ग्रुप ने क्रिएट करी है। उन्होंने स्टोर करके अपने कोल्ड स्टोरेजेस या जो भी उनके वेयर हाउसेस बने हुए हैं वहाँ पे रख लिया। अब सप्लाई, जो रियल सप्लाई थी, उस सप्लाई से सारा माल हट के इनके वेयर हाउसेस में आ गया और जो कंज्यूमर की डिमांड थी वो यथावत बनी हुई है। अब मार्केट में जो कॉमन, जो सही वाले व्यापारी हैं उनके लिए अनियन जो है वो अवेलेबल नहीं है, तो इसका प्राइस बढ़ना शुरू होगा और काफ़ी बढ़ जाएगा। Then ये जो होर्डर व्यापारी हैं वे धीरे धीरे अपना माल करके बेचते रहेंगे। इससे क्या होगा, मार्केट में इन्फ्लेशन हो जाएगा। अनियन का मैंने एक एग्जांपल लिया, काफ़ी सारे और भी एग्जांपल है। तो इसको ठीक करने के लिए वो है हमारे पास कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया या जो भी जिस तरीके का एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंडर सरकार छापे वापे मारती है, देखती है कि कोई इस तरीके की एसेंशियल कमोडिटीज़ को होल्ड कर रहा है या नहीं कर रहा, उसके अपने अपने तरीके हैं। लेकिन येस देर आर टाइप्स की होर्डिंग की वजह से भी सप्लाई साइड शॉक भी आ जाता है, डिमांड साइड शॉक भी क्रिएट कर दिया जाता है, फालतू की डिमांड क्रिएट कर देते हैं वो लोग। ठीक, दैट्स इट. डायमंड के केस में भी बहुत कुछ ऐसा हुआ है या काफ़ी सारे उदाहरण हैं वो आप अपने आप देख सकते हैं। जैसे क्रूड ऑयल का प्राइस बढ़ा तो वहाँ पे क्रूड ऑयल का जो प्राइस कम हुआ था वो बहुत ज़्यादा सप्लाई आने की वजह से कम हुआ था, क्योंकि अमेरिका ने भी क्रूड ऑयल का प्रोडक्शन शुरू कर दिया, डिमांड सेम बनी हुई थी। अब क्रूड ऑयल का प्राइस अगर बढ़ रहा है तो क्यों बढ़ रहा है? क्योंकि रशिया से कोई तेल खरीदने के लिए रेडी नहीं है, उस पर सैंक्शंस लग रही हैं, तो जाके वो प्राइस जो है वो बढ़ना दोबारा से शुरू हो गया, क्योंकि उसकी सप्लाई साइड शॉक बना है वॉर की वजह से, है ना। सिमिलरली इस तरीके के बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो ये बात हमने फिनिश करी। इसके बाद जो टाइप्स हैं ये तो थे उनके कारण क्यों है। इसके बाद जिस जितने परसेंटेज इन्फ्लेशन है, अगर पिछले साल किसी चीज़ का प्राइस सौ रुपये था, इस साल एक सौ तीन रुपये हो गया, तो वो तीन परसेंट राइज किया है ना पर ईयर। तो अब जितने परसेंटेज इन्फ्लेशन है उस हिसाब से भी इसकी कुछ कैटेगराइजेशन करी जाती है जो आपको पेपर में आ सकती है। पहला है जी क्रीपिंग इन्फ्लेशन और माइल्ड इन्फ्लेशन, जो कि तीन प्रतिशत के आसपास का है, क्रीपिंग और माइल्ड इन्फ्लेशन, है ना। उसके बाद वॉकिंग इन्फ्लेशन कहते हैं, तीन से दस प्रतिशत के अगर रेट में प्राइसेस बढ़ रहे हैं पर ईयर तो उसको हम लोग वॉकिंग इन्फ्लेशन कहेंगे। दस से बीस परसेंट के इन्फ्लेशन को रनिंग इन्फ्लेशन बोला जाता है। बीस परसेंट से ज़्यादा अगर राइज कर जाता है, बीस पचास परसेंट, तो उसको गैलोपिंग इन्फ्लेशन बोलते हैं। अगर एक हज़ार परसेंट से भी ज़्यादा इन्फ्लेशन हो जाता है तो that is called hyper inflation, situation of hyper inflation. ये वो हालात हैं जब आपकी paper money will become worthless, कि अगर एक, एक किलो सब्जी लेके जानी है तो दो झोले नोटों के लेके जाने पड़ेंगे, तब वो सब्जी आएगी। At this point of time जितनी मर्जी मनी प्रिंट कर लो कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। दैट इज़ द रीज़न कि हमें मनी की सप्लाई जो है उसको कंट्रोल में रखना है, वरना इन्फ्लेशन के हालात बन जाते हैं। बिकॉज अल्टीमेटली आपका गोल ये नहीं है कि आपको पैसा इकट्ठा करना है, अल्टीमेटली आपका गोल है आपको चीज़ें खरीदनी है। अगर वो पैसा चीज़ें खरीद के नहीं दे रहा तो इट इज़ वर्थलेस, राइट। तो hyper inflation is a situation जब आपकी करेंसी की वैल्यू बहुत डिप्रिशिएट कर जाती है और थाउजेंड परसेंट से भी ज़्यादा का इन्फ्लेशन हो जाता है। जैसे जर्मनी के हालात थे जब वर्ल्ड वॉर टू के दौरान, वर्ल्ड वॉर वन और वर्ल्ड वॉर टू के बीच का जो पीरियड था, नाइनटीन ट्वेंटी नाइन का रिसेशन आया, that was a situation of hyper inflation in Germany itself.
क्या था कि अगर आपको खाना बनाने के लिए कोयला खरीदने जाना है तो इतने पैसे लग जाएंगे, उससे अच्छा आप थोड़ी सी करेंसी नोट्स बर्न कर लो कोयले की जगह, तो सस्ते में खाना बन जाएगा। ऐसे हालात हो गए थे, है ना। खा कि पैसे से कोयला मत खरीदो क्योंकि ज़्यादा पैसे लग रहे हैं, पैसे ही बर्न कर दो तो ईजिली खाना बन जाएगा। इतने बुरे हालात हो गए थे, जैसे हंगरी में 1946 में हुए थे, जिम्बाब्वे में 2008 में हुए थे, युगोस्लाविया में 1994 में हुए थे। अब भी धीरे धीरे बहुत सारी कंट्रीज़ हैं, जैसे वियतनाम में हुआ था, या चलता रहता है। तो काफ़ी जगह अगर उनकी मॉनेटरी पॉलिसीज़ ख़राब होती हैं, इन्फ्लेशन टैकल नहीं किया जाता, तो it may enter the stage of hyper inflation. तो हमने टाइप्स देख लिए इन्फ्लेशन के। अब हम आगे बढ़ते हैं लेवल्स ऑफ इन्फ्लेशन की तरफ, सो that कि हम थोड़ा सा देखेंगे कि इसको मेजर कैसे करना है। मेजरमेंट के लिए हमें चीज़ें देखनी है। तो कैसे लेवल है जी, प्रोड्यूसर के लेवल पे इन्फ्लेशन हो सकता है। प्रोड्यूसर के लेवल पे हम उसको मेजर कर सकते हैं कि वाइपर का कॉस्ट क्या है जी, ओवरऑल आप प्रॉफिट कितना ले रहे हो, रॉ मटेरियल कितने का आ रहा है। देन हम लोग होलसेलर के प्राइस पे, क्योंकि आप डायरेक्टली तो नहीं प्रोड्यूसर से जाके चीज़ें खरीद लेते, there is a wholesaler जो डिस्ट्रीब्यूट करता है, आपकी रिटेल की दुकानों तक सामान आता है, फिर आप खरीदते हो। होलसेलर के लेवल पे क्या प्राइस पड़ रहा है उसी चीज़ों का जब वो बल्क में परचेज करता है प्रोड्यूसर से, और कंज्यूमर के लेवल पे चीज़ों का क्या प्राइस पड़ रहा है जब वो किसी रिटेल दुकान से जाके इक्का दुक्का सामान खरीदता है। तो these are the levels of inflation, और इसी के बिहाफ पे हम हमारे देश में मेजर करते हैं, नापते हैं कि कितना इन्फ्लेशन है। भारत में जो प्रोड्यूसर लेवल है, प्रोड्यूसर प्राइस इंडेक्स, ऐसा कोई इंडेक्स अपने देश में एग्जिस्ट नहीं करता। हालांकि ये रिकमेंडेड है मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा, सीएसओ के द्वारा कि हमें ऐसा इन्फ्लेशन कैलकुलेट करना है कि जो प्रोड्यूसर लेवल का आंकड़ा हमें दे, लेकिन एज ऑफ now सिर्फ हम लोग होलसेल और कंज्यूमर लेवल पे जो इन्फ्लेशन है उसको कैलकुलेट करते हैं। पीपीआई बहुत सारे देशों में है लेकिन अपने देश में नहीं है, it's a recommended reform, अभी आई नहीं है, प्रपोज्ड है। ठीक है जी। होलसेल नेक्स्ट है, होलसेल वाला। होलसेल इन्फ्लेशन हमारे देश में कैलकुलेट करा जाता है, इसको होलसेल प्राइस इंडेक्स के थ्रू करते हैं, जिसकी बात हम लोग करेंगे आगे। और दूसरा है कंज्यूमर प्राइस, लास्ट की कंज्यूमर को चीज़ें कितने प्राइस पे पड़ रही हैं, ये दो इंडेक्सेस हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो बेसिकली यही समझना है हमें कि होलसेल प्राइस इंडेक्स क्या है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है, और इनके रिगार्डिंग अक्सर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। भारत में दो ही इंडेक्सेस यूज़ करे जाते हैं, और बेसिकली अगर थीमेटिक में बताऊं तो थीम क्या है, होलसेल का होलसेल प्राइस चेंजेस और कंज्यूमर का कंज्यूमर प्राइस चेंजेस। अब देखो बहुत सारी कमोडिटीज़ हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप खरीदते हो, अगर एक एक चीज़ को कंपेयर करेंगे तो हमारे पास सटीक आंकड़ा कभी आ ही नहीं सकता, ना ही हम चीज़ों को कंपेयर कर सकते हैं। तो इंडेक्स में हम क्या करते हैं, जब ऐसे बहुत मल्टीपल कॉम्प्लेक्सिटीज़ हो जाती हैं आंकड़ों की, तो हम उसका इंडेक्स बना लेते हैं। एक बास्केट क्रिएट कर ली कि there is a basket of 600 और समथिंग, 500 और समथिंग कमोडिटीज़, जिनमें गुड्स भी हैं, सर्विसेज भी हैं, फ्यूल भी है, फूड भी है।
उनको मिला के एक बास्केट बनाई, उस बास्केट का एक इंडेक्स बना दिया कि इसमें जो चेंज हो रहा है that is the wholesale price index और इसमें जो चेंज हो रहा है that is consumer price का इन्फ्लेशन। इससे क्या होता है, हमारे पास एक सटीक आंकड़ा आ जाता है, ऐसा एस्टिमेट जिसको देख के सरकार अपनी इन्फ्लेशन टारगेटिंग जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया करता है वो उसके लिए पॉलिसीज़ बना सकता है, इन्वेस्टमेंट के लिए जो गवर्नमेंट की स्ट्रैटेजीज़ हैं, करेंसी डेप्रिसिएशन के लिए जो मूव्स हैं वो करे जा सकते हैं अपकमिंग टाइम के लिए। ठीक, इस पर्पज से हम करते हैं मेजरमेंट। तो हमें बेसिकली समझना है पेपर के लिए, पहले तो पेपर के लिए समझते हैं, फिर मैं आपको बाकी बातें बता दूंगा कि जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है इसको पब्लिश कौन करता है। ये office of economic adviser ministry of commerce and industry करती है। वीकली बेसिस पे पब्लिश किया जाता है। इसका बेस ईयर 2011-12 है। इसकी जो बास्केट है उसमें छः सौ सत्तानवे आइटम्स है, तीन ग्रुप्स हैं, primary articles, fuel, power and manufactured goods. तीन चीज़ें, primary articles, fuel and power, manufactured goods. रट्टा नहीं मारना प्राइमरी आर्टिकल्स कौन से होंगे एंड this and that, बस छः सौ सतानवे आइटम्स है। CPI ये रिटेल लेवल पे करेगा। सीएसओ इसको पब्लिश करता है। सीएसओ या इसके कुछ सब टाइप्स हैं जो मैं आप आगे दिखाऊंगा, उनमें से कुछ चीज़ें लेबर ब्यूरो भी करता है, लेबर मिनिस्ट्री का मंथली बेसिस पे आता है, वही 2011-12 इसका बेस ईयर है। और 448 आइटम्स हैं जो CPI रूरल है, 460 आइटम्स हैं जो CPI अर्बन एरियाज है। तो इसमें टोटल आठ ग्रुप्स ऑफ आइटम्स ऐड करी गई हैं जिसमें सर्विसेज ज़्यादा हैं जो कंज्यूमर लेते हैं, जैसे एजुकेशन है, communication, transportation, recreation, apparels, foods, beverages, housing, medical care etcetera. इनकी आइटम्स को ऐड करा गया, कंज्यूमर सेंट्रिक आइटम्स को ज़्यादा ऐड करा गया है। यहाँ पे आप देखोगे एजुकेशन वगैरह नहीं है होलसेल प्राइस इंडेक्स में। तो जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है इसका जो पुराना बेस ईयर हुआ करता था that was 2004 and 5। हो सकता है आपको किसी बुक में पुरानी एनसीईआरटी में ये मिले तो प्लीज़ उसको करेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि 2017 में इसको चेंज कर दिया गया। 670 आइटम्स इसमें एडेड है। CPI जो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स है 2012 इसका as of now base year हम लोग कंसिडर करते हैं। बेस ईयर का फंडा मैंने आपको पिछले लेक्चर में बता दिया था जो जीडीपी के दौरान हम लोग देख रहे थे। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में चार फर्दर सब टाइप्स हैं, CPI for industrial workers, CPI for agricultural labour, CPI for rural labour and CPI rural urban combined. चार इंडेक्सेस हैं। अब पहले तीन जो इंडेक्सेस हैं ये कौन पब्लिश कर रहा है जी, कौन कंपाइल कर रहा है? लेबर ब्यूरो जो ministry of labour and employment के अंदर आता है। और दूसरा चौथे वाला जो कौन करता है वो सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन करती है, जिसको अभी हमने रिसेंटली मर्ज कर दिया है, एक नई ऑर्गेनाइजेशन बना दी है, वो कर रही है। वो मुझे आप बताओगे चैट में या कमेंट में कि कौन सी है। अब ये दो इंडेक्सेस हैं, दो में से अब सबसे बड़ा रोल क्या है कि देश में महंगाई कंट्रोल कर कौन रहा है, रोल किसका है कि महंगाई हो रही है तो कम किसने करनी है। अर्लियर ये रोल बिल्कुल क्लियर नहीं था, फाइनेंस मिनिस्ट्री और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में टसल चलती रहती थी। Right now it is totally clear inflation targeting जो framework agreement of ministry of finance ने किया है आरबीआई के साथ, तो आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी की सोल रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो यही है कि देश में इन्फ्लेशन चार प्रतिशत प्लस माइनस टू की रेंज में रहना चाहिए, ना इससे कम हो ना इससे ज़्यादा हो, इसी रेंज में घूमता रहे। That is the inflation targeting being done by RBI. उसके टूल्स हम लोग पढ़ेंगे आगे।
तो अगर आरबीआई Inflation को टारगेट कर रहा है तो वो कौन से Inflation को टारगेट कर रहा है, होलसेल को कर रहा है या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को कर रहा है, ये आपको पता होना चाहिए। तो किसको कर रहा है जी? पहले ये 2014 तक WPI को कंसिडर करते थे कि WPI हमारा टारगेट है, लेकिन 2014 ऑनवर्ड्स अब जो है वो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स कंबाइंड जो है उसको की मेजर ऑफ Inflation लेते हैं। ठीक है, तो आरबीआई अगर इलाज कर रहा है इस बीमारी का तो इस बीमारी को कंसिडर किसको कर रहे हैं, कौन से पैरामीटर को देख रहे हैं, तो दैट is CPI combined जो सीएसओ देता है उसके बिहाफ पे आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी में ट्वीक्स करता है। ये आपको पता होना चाहिए। कट क्लियर क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है कि आरबीआई कौन सा पैरामीटर कंसिडर करता है while framing its monetary policy. ठीक, अब दूसरा तो WPI का रोल क्या है फिर? WPI अगर ऊपर नीचे होता है तो हम बड़े चिंतित हो जाते हैं, स्पेशली WPI जब लो हुआ था पिछले सालों में तो हम बड़े परेशान हो गए थे। तो उसका क्या कारण है? तो एक बेसिक बात को समझिए, WPI कम होने का मतलब क्या है कि मैन्युफैक्चरिंग स्टेज पे ज़्यादा चीज़ें हम लोग जो कमोडिटीज़ है इसमें मैन्युफैक्चरिंग की ज़्यादा है, मैन्युफैक्चर मैन्युफैक्चर्ड गुड्स ज़्यादा है। अब WPI कम होने का बेसिक मतलब ये है कि भाई मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का प्राइस नहीं बढ़ रहा। मैन्युफैक्चर्ड गुड्स का प्राइस क्यों नहीं बढ़ रहा? क्योंकि कंजप्शन बहुत कम हो चुकी है और होलसेल Inflation वहाँ पे कम है। प्राइस नहीं बढ़ा, कंजप्शन कम है, लोग खरीद नहीं रहे, सस्ते में बेच रहे हैं। सस्ते में बेचना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि डिमांड नहीं है। डिमांड नहीं है तो चीज़ें सस्ते में बिकेंगी, डिस्काउंटेड पे बिकेंगी। अब अगर मैन्युफैक्चरर अपना सामान सस्ते में बेच रहा है तो उस सेंस में क्या करेगा वो, उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालने के लिए कहीं ना कहीं वो खर्चे कट करेगा और उससे क्या होता है, वेजेस कट हो जाती हैं, वो इन इन इंक्रीमेंट्स बंद कर देगा, वो इंसेंटिव्स कम कर देगा, हो सकता है आने वाली नई रिक्रूटमेंट्स को बंद कर दे कि जब तक हालात नॉर्मल नहीं होते सामान तो बिक नहीं रहा, नए लोगों को रख के क्या करना है। तो ये Economy पे काफ़ी नेगेटिव इम्पैक्ट डालता है। जब वेजेस कट होंगी तो ये वो लोग हैं जिन्होंने आगे जाके बहुत सारी चीज़ें रिटेल में खरीदनी थी, अब ये इनकी डिमांड वहाँ पे नहीं रहेगी तो ओवरऑल इकोनॉमिक आउटलुक जो है वो कंट्री का नेगेटिव चला जाता है, क्योंकि हमें जीडीपी का लेवल भी तो मेंटेन रखना है ना। गुड्स एंड सर्विसेज अगर प्रोड्यूस हो रही हैं तो बिकनी चाहिए देश में, तो वो ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, Economy काम करेगी। वो जो मैंने फोटो पहले दिन बनाई थी फर्म्स वाली, हाउस होल्ड्स वाली, उनमें इंटरेक्शन बंद हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली Economy जो है वो कोलैप्स कर जाएगी। तो वो इंटरेक्शन अगर स्टेबल रखना है तो Inflation हमें एक हेल्दी अमाउंट ऑफ Inflation की आवश्यकता है, WPI का भी, CPI का भी। ज़्यादा नहीं होने चाहिए, बहुत कम नहीं होने चाहिए। इसके लिए हम लोग अपनी अपनी पॉलिसीज़ बनाते हैं। अगर CPI बास्केट की बात करूं तो इसमें ये वाली आइटम्स ऐड करी जाती हैं जिनमें फूड का सबसे बड़ा वेटेज है, ये आपको पता होना चाहिए। सब कंपोनेंट्स में सबसे बड़ा वेटेज जो है वो फूड आइटम्स का है। देन उसके बाद हाउसिंग इंक्लूडिंग that utilities आती हैं, अपैरल्स आते हैं, ट्रांसपोर्टेशन आते हैं, सो एंड सो फोर्थ। ये बेसिक चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। तो जब भी CPI में स्पाइक आता है जनरली वो फूड आइटम्स की वजह से जल्दी आ जाता है क्योंकि इसका वेटेज ज़्यादा है, और जब भी WPI में स्पाइक आता है वो इस वजह से आता है क्योंकि मैन्युफैक्चर्ड जो गुड्स हैं उनका वेटेज वहाँ पे ज़्यादा है। कई बार ऐसे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं आपको जिसमें थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग की आवश्यकता होती है, तो इसको ज़रा ध्यान में रखिएगा। ऑलराइट, तो ये बात होगी। इसके बाद फाइनल हम लोग आगे बढ़ते हैं, कोर इन्फ्लेशन और हेडलाइन इन्फ्लेशन, ये क्या होते हैं। हालांकि ऐसा कोई अलग से फार्मूला नहीं आता हमारे पास कोर इन्फ्लेशन और हेडलाइन इन्फ्लेशन को मेजर करने का। अगर WPI की बात करी जाए, हमारा wholesale price index, overall total inflation within the economy क्या है, it is called headline inflation की, जिसकी हेडलाइन छप जाती है अखबारों में कि this is the inflation, that is wholesale price index WPI, है ना, हेडलाइन इन्फ्लेशन इसको कहा जाता है, ओवरऑल Economy में जो इन्फ्लेशन है। तो कोर इन्फ्लेशन कौन सा हुआ? कोर इन्फ्लेशन वो हुआ जो हेडलाइन इन्फ्लेशन से जब हम फूड और फ्यूल, जो कि काफ़ी फ्लक्चुएटिंग आइटम्स हैं, जो कि डेली बेसिस पे फ्लक्चुएट करती हैं, फूड और फ्यूल जैसी फ्लक्चुएटिंग आइटम्स को माइनस कर देते हैं, तो उसको कहा जाता है कोर इन्फ्लेशन। इसको नॉन फूड इन्फ्लेशन भी कह देते हैं, अंडरलाइन इन्फ्लेशन भी कह दिया जाता है। इस तरीके के शब्द कई बार यूज होते हैं। तो ऐसा कोई डायरेक्ट इंडेक्स हमारे देश में एग्जिस्ट नहीं करता जो कि डायरेक्टली कोर इन्फ्लेशन को कैलकुलेट करे या डायरेक्टली हेडलाइन इन्फ्लेशन को कैलकुलेट करे। WPI in itself is considered headline inflation और WPI minus food और फ्यूल के items is considered the core inflation. और कुछ तरीका नहीं है इसको मेजर करने का। हमारे पास दो ही मेजरमेंट्स हैं, WPI और CPI की। एक मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स कर रही है और दूसरी हमारी लेबर ब्यूरो एंड CSO कर रहा है। ठीक, तो ये दो चीज़ें थी जो अलग अदर देन प्रीवियस डेफिनेशंस आपको पता होनी चाहिए। तो जाते जाते एक चीज़ और पढ़ जाओ, that is boom and bust cycles, inflation के साथ जुड़ा हुआ कॉन्सेप्ट है। देखिए, मैन्युफैक्चरर के लिए इन्फ्लेशन, अगर उसकी प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ रही है तो वो बहुत अच्छी बात है। आप कुछ बना रहे हो और उसकी डिमांड बढ़ गई, उसका प्राइस बढ़ गया, तो आप बड़े खुश हो, अनटिल अनलेस आपका रॉ मटेरियल महंगा नहीं हुआ। तो जब कोई भी प्रोडक्ट मार्केट में आता है, कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज की प्रोडक्शन हो रही है, तो एक टाइम इकॉनमीज में आता है जब सब कुछ ठीक चल रहा है तो डिमांड बूम करती है, तो उसको बूम साइकिल कहते हैं। डिमांड बूम करी, इससे क्या होगा कि बहुत सारे लोग उस बूम को देखते हुए इनकैश करने के लिए मार्केट में कूदेंगे, नई नई फैक्ट्रीज और लगेंगी क्योंकि उनको लग रहा है डिमांड बहुत ज़्यादा है। तो वो बूम साइकिल होता है। बूम साइकिल में बहुत सारे लोगों को नौकरियाँ मिलती हैं और लोगों की जेब में पैसा आता है और डिमांड क्रिएट होती है, लेकिन एक पॉइंट पर जाके वो सेचुरेट कर जाएगा, because जो सप्लाई साइड है वो ज़्यादा होगी, डिमांड कहीं ना कहीं जाके स्टेगनेंट होगी जब सभी लोगों ने वो चीज़ें खरीद ली। तो इससे क्या होगा, धीरे धीरे वो डिमांड जो है वो नेगेटिव आउटपुट में जाना शुरू होगी और नेगेटिव में जाएगी तो सप्लाई काफ़ी है, डिमांड नहीं है। इसको हम लोग बस्ट साइकिल कहते हैं। क्या होता है, इकॉनमीज जो है वो स्लो डाउन हो जाती हैं, किसी सेक्टर की बात कर सकते हैं, वो सेक्टर स्लो डाउन हो जाता है, धीरे धीरे उसमें रिसेशन आ जाता है। जब रिसेशन आएगा तो ऐसी सिक यूनिट्स, ऐसी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स जिनका बड़ा पहले ही हैंड टू माउथ चल रहा था, वो अपने ऑपरेशन शट कर देंगी, सप्लाई साइड धीरे धीरे कट होना शुरू होगी और गवर्नमेंट वहाँ पे कुछ ऐसे इनिशिएटिव्स बनाएंगी कि जो बचे कुचे हैं उनको लोन वोन दे के चलाएं और मार्केट में डिमांड जो है वापस अपने ट्रैक पे आएगी, तो वो रिकवरी फेज होके चीज़ें एक्चुअल ग्रोथ पे दोबारा आ जाती है। तो इसको बूम एंड बस्ट साइकिल कहते हैं। कभी डिमांड बहुत ज़्यादा होती है, डिमांड कम होगी तो हम इसको स्लो डाउन कहेंगे। ये स्लो डाउन और लंबा चल गया तो it is called recession. Recession से रिकवरी शुरू होगी, रिकवरी फेज आता है, देन वो चीज़ें वापस अपने आप पे आ जाती है। अब कहते हैं ना, कोई कहता है जे शेप रिकवरी, वो कहता है यू शेप रिकवरी, वो वी शेप रिकवरी, तो वो इसी, इसी, इसी ग्राफ की शेप पे वो डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी हम लोग वापस अपने एक्चुअल डिमांड लेवल पे आ गए हैं। अगर एक्चुअल डिमांड से बहुत ज़्यादा है तो वो बूम का साइकिल होगा, वो यू बनेगा, उल्टा यू बन जाएगा। वो भी इंडस्ट्री के लिए अच्छी बात है, लेकिन उसको सस्टेन रखना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि वो कोलैप्स कर जाता है, बबल बन जाता है। तो ये भी कॉन्सेप्ट इन्फ्लेशन के साथ जुड़ा हुआ है। अगर आपको समझ आया तो बहुत अच्छी बात है। So all the very best. अगले लेक्चर में हम लोग दोबारा मिलते हैं। जो भी डाउट्स रहेंगे वो आप या तो इकट्ठे करते रहिएगा, नहीं नीचे कमेंट्स में लिखते रहो, हम लोग किसी एक डाउट सेशन में ले लेंगे उनको। Thank you so much.